Your Honor हम मानते हैं कि हमारी क्लाइन्ट से खून हो गया है मगर अदालत को ये समझने की भी जरूत है कि उस वक्त उसकी दिमागी हालत क्या थी हो वो किस mental pressure से गुज़र रही थी एक कहावत है अपना हो या पराया कोई बावरा कौनों की ना हो ली वो कि एल यह और इन दॉक्यमेंट्स मेरी क्लाइन की दिमागी हालत का ब्योरा है हर इंसां की बॉड़ी में एक अठाच्रall defense system होता है जो उसे किसी भी खत्रे से अलर्ट करता है मेरे क्लाइन के दिमाग में ये defense system कुछ साधा यूग्र होकर उत्पन हुआ है जिसकी विज़े से उससे ये खून हो गया है ये केस हत्या का मामला नहीं एक कैर इरादत और हत्या का मामला है आप इमाजन कीजे अगर आपके पास कोई इंसान एक चाकू लेकर आप आकर आपके उपर भौकार जमाने की कोशिश करें तो आप क्या करेंगे? जी हाँ आप उसे रोकने की कोशिश करेंगे और मेरी क्लाइन ने उसे रोकने की कोशिश की पर छल्ध वाजी मतंच से ये खून हो गया योना मेरी कोट से कुझारश है कि मेरी क्लाइन के दिमागी हालत को मंदे नजर रखते हुए उसे कम से कम की सजा दे that's all you honor